हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारे पास ये देख लीजिए एक फ़ोन है Oppo A5। तो इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। पहले फ़ोन को फटाफट से ओपन कर लेते हैं। दोस्तों जो इसका Fingerprint का पत्ता है, इसमें Fingerprint वर्क नहीं कर रहा। जो इसका Fingerprint का पत्ता है दोस्तों वो टूट गया है, आप देख सकते हैं ये पत्ता टूट गया है, तो इसमें Fingerprint वर्क नहीं कर रहा। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग Oppo A5 का Fingerprint change करेंगे। कितना दोस्तों इसमें प्राइस लगता है, कितना खर्चा आता है, कितने का आपको ये अगर आप बाय करेंगे Fingerprint तो कितने का आपको पड़ेगा। दोस्तों एक यही फ़ोन नहीं है, ऐसे कोई और भी फ़ोन हो सकता है, किसी में भी आप इस तरीके से Fingerprint change कर सकते हैं। ये हमारे पास इसका न्यू Fingerprint अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। तो ये कितना प्राइस का रहता है वीडियो के एंड में आपको पता चल जाएगा, और स्टेप बाय स्टेप आप किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के बाद भी नहीं चल रहा तो आपको क्या उसका सोल्यूशन रहता है, सारा कुछ इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो वीडियो में पूरा एंड तक बना दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। तो आप देख सकते हैं जब इसमें Fingerprint टूटा हुआ है तो यहाँ पे हम ऐड कर रहे हैं Fingerprint, तो ऐड नहीं हो रहा। तो ये देख सकते हैं आप जितना मर्जी कर लो लेकिन ये ऐड नहीं होगा, यहाँ पे एरर आपको दिखाई देगा। तो चलिए दोस्तों अब हम इसका Fingerprint change करते हैं। कुछ नहीं करना है दोस्तों आपको, ना फ़ोन को ओपन करना है ना कुछ करना है, सिर्फ बैक जो पैनल रहता है फ़ोन का, आपको बैक पैनल ओपन करके सीधे ही Fingerprint का जो कनेक्टर है वो ज्वाइन कर देना। आप देख सकते हैं पास में ही है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कनेक्टर को चेंज कर देना है और उसके बाद आपको फ़ोन को स्विच ऑफ कर देना है। क्योंकि दोस्तों जब हमने Fingerprint लगाया तो ये फ़ोन ऑन था, तो ऑन ऑन में Fingerprint लगा दिया हमने, क्योंकि फ़ोन को पूरी तरीके से ओपन नहीं किया है कि हम बैटरी कनेक्टर निकालें। बैटरी कनेक्टर हटाने के बाद हम फिर Fingerprint लगाए, तो हमने नट वगैरह कुछ नहीं खोले, हमने डायरेक्ट Fingerprint को कनेक्ट कर लिया। तो इस कंडीशन में Fingerprint नहीं शो करता, तो हमने फ़ोन को स्विच ऑफ कर दिया है। दोस्तों एक यही फ़ोन नहीं है, कोई और फ़ोन है, कोई और प्रॉब्लम है तो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, और आप हमें INSTAGRAM में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। काफ़ी जो मेरे <clears throat> सब्सक्राइबर दोस्त हैं वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं, सर आपकी इंस्टा आईडी क्या है। तो दोस्तों जो भी हम वीडियो डालते हैं उसके डिस्क्रिप्शन में हम अपनी इंस्टा आईडी को मेंशन कर देते हैं, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं।
तो फ़ोन को ओपन होने देते हैं। दोस्तों touch display, folder, motherboard, fingerprint, कैमरे से रिलेटेड आपको रेट पता करने हो या फिर आपको परचेज करना हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और आप हमें INSTAGRAM में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये दोस्तों फ़ोन ओपन कर दिया है हमने, फ़ोन को रिस्टार्ट कर दिया है। अब हम Fingerprint चला के देखेंगे। तो यहाँ पे अब हम पासवर्ड डालेंगे। तो ये पासवर्ड हम डाल देते हैं और उसके बाद अब ये देख सकते हैं दोस्तों ऐड फिंगर का ऑप्शन आ गया है इसमें। तो अब हम ऐड कर रहे हैं तो ये ऐड हो रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप Oppo A5 या फिर कोई और फ़ोन में Fingerprint का पत्ता कट गया है, अगर आपका Fingerprint का पत्ता नहीं जुड़ रहा तो आप कैसे इसे चेंज कर सकते हैं। और अब बात करेंगे दोस्तों इसके प्राइस की। तो इसका प्राइस रहने वाला है दोस्तों Oppo A5 का 250 इसका प्राइस रहेगा। तो जिसे भी परचेज़ करना हो तो फटाफट कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकता है और आप हमें INSTAGRAM में भी फॉलो कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों Fingerprint 100% वर्क कर रहा है, प्रॉपर वर्क कर रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों आप Fingerprint change कर सकते हैं। और अगर आपको बाय करना है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।